हेलो एब्रिवन स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल मेड़केम क्लासेस में तो आज जो है मैं आपके सामने केमिस्टी वालों को भाई बहुत फिकर रहती है कि जो नोटिफिकेशन की पता नहीं चल पाता है तो अभी आपके सामने जो लिखा हुआ है उत्तराकंड लेक सेब आयोग यू के PCS तो उसने मतलब जो है क्या करा है राज किया पोलो टेकनिक एबं सायक सोद अधिकारी के पद के लिए कुछ बेकेंसी निकाल ली है जिसमें केमिस्टी के लिए भी बेकेंसी है या अगर मैं सिंपल सब्दों में कहाँ तो पोलो टेकनिक स्कोलीज में लेक् अब देखेगा इसमें ये जो बिज्ञान प्रकासन की तिथी मतलब जो नोटिफिकेशन की डेट है वो 23 जुलाई को आ गई है और जो लास्ट डेट है फोर्म फिल करने की वो 12 अगस्ट 2024 की है ठिक और ऐसी जो है अगर हम संसोधन के लिए करेक्शन के लिए 18 अगस्ट जो ये आप एक्जाम दे रहे हो इसके लिए आपको PG की जरूरत है मतलब आपने केमिस्टी में अगर केमिस्टी के लिए आप जो है डाल रहे हो फों तो आपने जो है वो MSC करे होए होनी चाहिए और नेट कोई जरूरी नहीं है अब देखिएगा अगर मैं आपको दिखाऊं यह देखिए यह वाली लाइन पढ़िए क्या लिखा हुआ है यहां पदों की संख्या अगर हम जो है टोटल नंबरों बेकेंड सीट की बात करें तो 45 है बेतन जो है जो हमारी पे होगी वो इतनी होगी 56,100 से 1,77,500 तक ठीक उसके बाद जो है पद का स्वरूप क्या है इसमें लिखा हुआ है कि आपने यह जो लिखा हुआ है निक्षात इसका मतलब आपने PG करें होए होना चाहिए मतलब MSC in Chemistry अगर Chemistry की बात करी जाए तो दूसरी आपको हिंदी और इंग्लिस आना चाहिए दो लेंग्वेज आपको आनी चाहिए हिंदी और इंग्लिस प्राइॉर्टी दी जाएगी दूसरी चीज अगर किसी के पास जो है नेट किसी क्वालिफाई कर रखा है नेट का एकसाम ok file करma है तो उसे भी प्राइॉर्टी दी जाएगी तीसर जो है और किसी के पास जो है computer संबंदित याने मतलब कुछ computer का course कर रखा है कहीं से तो उसे भी priority दी जाएगी तो तीन चीज़ यह हैं लिखी हुई है इसके बाद जो है अगर किसी ने जो है प्रादेशिक सेना में दो वर्स या नियुनतम अबदी तक सेवा करी हो उसे priority दी जाएगी दूसरा NCC, National Credit Core, राष्टिये के अडिट को का B certificate या C certificate प्राप्त हो तो उसे भी priority दी जाएगी अगर हम जो है age limit की बात करते हैं तो नियुनतम IU 21 साल है अधिकतम IU जो है इसकी 42, 42 year old है और यह आपके सामने vacancy लिखी होई है कि जो है general के लिए कितनी है और अगर मैं बात करता हूँ यह आपके सामने लिखी होई है कि general के लिए कितनी है OBC के लिए कितनी है SC के लिए कितनी है ST के लिए कितनी है और EWS के लिए कितनी है तो देखिए लिखी होई है जो है आपकी 21, OBC के लिए 11 है अलग से कुछ मतलब women's के लिए या मैं कहाँ कि महिलाओ के लिए अलग से seat जो है इसमें हैं ठीक है कि 6 जो है वो general वालों के लिए OVC के लिए 3 और SC के लिए कोई नहीं है ST के लिए 2 और EWS के लिए 1 मतलब women's के लिए अलग से reservation दिया गया है ठीक वही अगर हम इसमें बात करते हैं कि कैसे कैसे ये exam होगा तो हम chemistry की बात कर रहे हैं तो chemistry में जो है तीन जो है आपका objective type जो बस्तुनिस्ट प्रसंद जो इसमें लिखे होए तीन paper होंगे उसके पहला जो है आपका होगा general Hindi या समान्य हिंदी बोल सकते हैं प्रसनों की संख्या सो होगी और जो है अधिक मतल और इसमें टोटल प्रसनों की संख्या सो होगी और जो है अधिक्तम ये भी सो नंबर का होगा और दो घंटे का ये भी exam होगा आपका वही अगर हम बात करें chemistry का जो अपना paper होगा वो डेड़ सो question आएंगे उसमें टोटल तीन सो नंबर का होगा और तीन घंटे का होगा मतल 50 नंबर का इसमें इंटर्व्यू दिया गया है कि 50 नंबर का आपका साकसातकार होगा ये 50 नंबर का अगर आप जो है उन 500 में से 6 नंबर ले आते हो तो फिर इस 50 नंबर का इतना महत्म नहीं रह जाता और अगर आप simple इंटर्व्यू देने भी जाओगे general question पूछ जाते हैं अगर आप जो हैं इंटर्व्यू दोगे तो कुछ ना कुछ आप जरूर बता दोगे चलिए भई next चलते हैं अब अगर मैं बात करूँ जो हमारी हिंदी है मतलब जन्नल हिंदी उसका स्लेवस क्या होने वाला है तो उसका स्लेवस कुछ इस तरह से कि बन बिचार दिये गए हैं जिसमें आपके स्वर्व यंजन और बन्लों का बर्गी करण यह सब पुछा गया है दूसरा हिंदी सब्द समु जिसा तत्सम तद्वव यह होते हैं तो इनके वारे में हिंदी सब्द रचना तो उसमें उपसर्ग प्रतिय संधी समास यह सब पुछा जाएगा फिर हिं तो इसके लिए एक सब्द मतलब क्या हो सकता है तो इस तरह से यह होगा मुहाबरे होंगे ब्राम चिन होगा और संग्या सरबनाम विसेशान किर्या यह सब के बारे में भी पुछा जाएगा इसके बाद अगर हम इंग्लिस की बात करते हैं जो आपका सो नंबर का होगा उस को यह सब जो है इसमें भी पुछा जाएगा यह किसका है आपका इंग्लिस का है उसके बाद अगर हम केमिस्टी की बात करें तो जो आपका नेट का स्लेवस अगर आपने नेट की तैयारी अच्छे से कर रखी है तो आप यह एक्जाम भी मतलब क्वालिफाई कर सकते हैं को उसरा जो है पीरियोडिसिटी इन प्रोपर्टीज ओफ एटम तो पीरियोडिक टेवल के जो कोशन होते हैं हमारे सिंपल जो है क्या इलेक्टर निगेटिविटी और इलेक्टर नफेनिटी यह सब जो है आपको इसमें करना है लैट्टीस एनरजी हाइडरेशन एनरजी उस के बादड उसके बादड में ग्रुप का दे रखा है उसके बाद घर हम बहुत आपका है है इसके बाद अगर हम बात बास जैब फिर बायो इनıldıन fuerpit तो यह chemistry के एक दो कोशन पूछ सकता है तो यह आपका जो है सिलेबस है अब देखेगा और आगे देखिए आगे क्या देखेगा environmental chemistry के बारे में पूछ सकता है थोड़ा जो है data analysis के बारे में पूछ सकता है अगर यह prepare नहीं करोगे तब भी चलेगा अगर आपने main main यह चीजे प्रिपेर कर रखी है तो उसके बाद अगर मैं organic की बात करता हूं तो organic में spectroscopy दे रखा है जिसमें UB, IR, NMR, Microbabe, March spectroscopy यह आपकी spectroscopy दे रखी है दूसरा nomenclature of organic compound नomenclature मतलब IUPAC दे रखा है दूसरा isomerism दे रखा है stereochemistry आपका दे रखा है फिर organic reaction mechanism की organic का जो reaction mechanism है वो आएगा आपका दूसरा यह name reaction है कुछ यह name reaction दे रखी है name reaction के बाद थोड़ा सा जो है reagent भी आप पढ़ सकते हो उसके बाद जो है aromaticity आ गई, pericyclic आ गई, photochemistry आ गई photochemistry उसके बाद जो है photochemistry के बाद का सिलेवस अगर मैं physical की बात करता हूं तो देखिए गई, देखिएगा भई, physical की अगर हम बात करते हैं तो physical में क्या क्या आएगा अच्छा heterocyclic भी है, natural product भी है, natural polymer भी है, medicinal chemistry भी है यह भी physical में है अगर physical chemistry की बात करता हूं physical chemistry of polymer मतलब polymer के बारे में पुछा जाएगा, surface chemistry and collides, collidal solution के बारे में पुछा जाएगा तो यह आपका syllabus होने वाला है, total जो है आपका कितना हमें पता चला, 550 नंबर का यह होने वाला है, जिस में से 300 नंबर की chemistry है, 50 नंबर का जो है वो आपका interview है, 350 अब बचे कितने 200 नंबर, 200 में क्या है, कि 100 की तो हिंदी है, और 100 का क्या है, 100 का इंगलिस है, अगर आप थोड़ा भी हिंदी की कोई छोटी book ऐसे purchase करके थोड़ा भूद भी पढ़ लोगे, तब 20 में आप marks ला सकते हो, ऐसी इंगलिस में भी आप marks ला सकते हो, तो यह तो course provide करता है, आपको chemistry इसमें पूरी आपको कराई जाएगी, तो अगर आप chemistry का, इसका हम अलग से course बनाएंगे, तो अगर आप chemistry लेते हो इसमें, तो हम इनके लिए कोई booklet आपको provide कर देंगे, किसके हिंदी और English के लिए कोई booklet आपको provide कर देंगे, उसमें हम उसे बता कि आपको क्या-क्या इसमें से पढ़ना है तो आप जोइन कर सकते हो और अपना सेलेक्शन निश्चित कर सकते हो तो भई ये वेकेंसी निकली हुए बहुत अच्छी अपोर्चुनिटी है आप सभी के पास जोइन करने की ठीक है तो थैंक्यू सो मच एबरिवन